जैहिन दोस्तो आज की ये वीडियो बहुत ज़्यादा खास है क्योंकि आज हम इस वीडियो में चलेंगे बदरीनाथ जो की हिंदुों के सबसे बड़े चार धामों में से एक है तो इस वीडियो में हम पूरा बदरीनाथ का टूर प्लान के बारे में बात करेंगे कि कैसे आप बदरीनाथ जा सकते हैं कहां रुख सकते हैं इस टे के आपके पास क्या क्या ओप्सन होंगे कहां कहां आप घूम सकते हैं और इस पूरी ट्रिप में आपका कितना खर्चा होग तो इस सब के बारे में हम डिटेल तरीके से जानेंगे तो वीडियो को एन तक जरूर देखिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें जै बद्री विशार बद्रीनाथ जो की हिंदूों के सबसे बड़े चार धामों में से एक है और हर हिंदू जीवन में एक बार इस पवित्र धाम के दर्शन जरूर करना चाहता है तो दोस्तों सबसे पहले जानते हैं कि आप इस पवित्र धाम तक कैसे पहुँच सकते हैं दोस्तों आपकी बद्रीनाथ और चार धाम की सुरूवात होती है हरिद्वार से हरिदवार जो की हरी का द्वार है और चार धाम का मुक्य द्वार है तो आप भारत में कहीं से भी हो सरव प्रथम आपको हरिदवार आना होगा हरिदवार बहुत ही अच्छी तरीके से तीनों माध्यम से देश भर से जुड़ा हुआ है हाला कि बद्रिनाथ पहुचने का आपका एक ही माध्यम है वो है आपका सड़ग मार पर पहले ये जान लेते हैं कि आप भारत के जिस भी सहर से आ रहे हैं जिस भी राज्य से आ रहे हैं वहां से पहुचने के लिए आपके पास क्या-क्या साधन है इसमें आपके पास दो अप्सन है पहला ट्रेन दूसरा प्लेन अब ट्रेन की बात करें तो जो आपका नजदी की इस्टेशन है वो है हरिद्वार और दूसरा रिसी केस तो ये दो इस्टेसन है अब आपके सहर से जहां की भी ट्रेनों वहां आप आ सकते हैं और जो दूसरा मात्ध्यम है वो है प्लेन तो जो नजदी की एरपोर्ट है वो है आपका जॉली ग्रैंट जो की धहरादून में है अब बात करते हैं हमारे पास हरिद्वार या धहरादून से बद्रिनात की यात्रा के क्या क्या साधन है यहाँ पर आपके पास केवल दो साधन है और पहला है बस जो की सबसे सस्ता साधन है यहाँ आपको सरकारी और प्राइवेट दौनों तरह की की बसे मिल जाएगी दोस्तो हरिदवार से बदरिनाथ की जो दूरी है वो है लगबग 320 किलोमीटर जिसे पूरा करने में आपको 11 से लेके 12 घंटे का समय लगेगा तो दोस्तो बस का जो पर परसन आपको चार्ज देना होगा अगर आपको डारेक्ट बस नहीं भी मिलती है तो आप जोसी मट से बदरिनाथ की दूरी 50 किलोमीटर की है तो आप जोसी मट अगर पोच जाए तो उसके बाद आपका 100 रुपे पर पर सन के लिए आपको जीप जो सेर टेक्सी होती है वो आपको जोसी मट से मिल जाएगी और जो दूसरा option है दोस्तों वो है private taxi का तो आप taxi के माद्यम से भी बद्रिनाज जा सकते हैं अगर आप group में है या family में है तो आप अपनी taxi एक book कर सकते हैं और उसके माद्यम से आप हरिद्वार से बद्रिनाज जा सकते हैं इसका किराया लगबग 10 से लेके 12,000 वो depend करता है कि आप कौन सी taxi book कर रहे हैं वो आपके पास पढ़ेगा दोस्तों अब आप बद्रिनाज पहुच चुके हैं बद्रिनाज में अब बात करते हैं इस्टे के क्या क्या option है खाने के आपके पास क्या क्या option रहेंगे मैं आपको बताना चाहता हूँ बद्रिनाज है वो चारो धामों में सबसे ज़्यादा बड़ा धाम है और facility यहाँ पे सबसे ज़्यादा अच्छी और सबसे ज़्यादा है यहाँ पे आपके पास रहने के लिए तीन option है इनमें पहला option है दोस्तो जो आश्रम होते हैं तो आप आश्रमों में भी रह सकते हैं आश्रमों में आपको 200 से लेके 500 रुपे तक कमरे मिल जाएंगे जो दूसरा option है वो है GMVN का guest house जो की सरकार चलाती है तो वहाँ पे आगर आप solo traveler है तो आपको 45 से लेके 100 रुपे तक का per bed का dormitory मिल जाती है इसके अलावा आप room भी ले सकते हैं जो की आपको 800 से लेके 2000 रुपे तक पढ़ेंगे और जो तीसरा option है वो है दोस्तो private hotel यहाँ पे बहुत सारे आपको hotel के option मिल जाएंगे जिसमें किराया आपका 500 से लेके 5000 रुपे room का पढ़ सकता है अब वो depend करता है कि आप कब जा रहे हो अगर season में जा रहे हो तो season में तो rate ज़्यादा रहते ही है और जब भीड कम होती है तब rate आधे हो जाते है अब बात करते हैं यहाँ पे आपके पास खाने के भी क्या क्या option है दोस्तों खाने की यहाँ पे कोई कमीन है यहाँ पे आप बहुत सारे restaurant धावा यहाँ पे आपको मिल जाएंगे जिसमें आपको 80 से लेके 300 रुपे तक ठाली मिल जाएगी और North Indian, South Indian हर तरीके का खाना आपको बड़ी असानी से यहाँ पे मिल जाएगा दोस्तों अब बात करते हैं बदरीनाथ में आप कहां-कहां घुमेंगे सबसे पहले आप करोगे बदरीनाथ धाम के दर्सन जो है भगवान विश्णू की तपोस्तली तो मंदिर के दर्शन करने से पहले आप चाहे तो प्राकतिक यहाँ पर जो तप्तकुंड है जिसमें नैचुरल रूप से गरम पानी आता है आप उसमें भी इश्नान कर सकते हैं अन्यता आप अपने होटल में भी इश्नान कर सकते हैं अगर दोस्तो भीड जादा हुई तो आपको मंदिर में दर्शन करने के लिए 2 से लेके 4 घंटे भी लाइन में लगा रहना पड़ सकता है वरना अगर भीड कम हुई तो आपका 1,5 घंटे में आपके मंदिर के दर्शन हो जाएंगे मंदिर से ही 3 किलोमेटर की दूरी पर है दोस्तो माडा गाओ जो की भारत का प्रिथम गाओ है यहाँ पर भी आप जरूर जाईएगा त्यूकि इसकी प्राक्सिती खुबसूरती आप जिंदगी भर नहीं भूलेंगे यहाँ पर भी आपको बहुत सारी ऐसी जगाएं मिलेगी जिनकी मेमोरी आप कभी नहीं भूल पाएंगे यहाँ पर है गडेस गुफा व्यास गुफा और यहीं पर दोस्तो केवल यहीं पर आपको सरुसरती नदी के भी दर्शन होंगे और यहीं पर आपको भीम पुल भी मिलेगा दोस्तो माना वही जगा है जहां से पांड़गों ने स्वर्ख के लिए प्रिस्थान किया था तो जब पांड़गों सरुसरती नदी पार नहीं हो पा रही थी तब भीम ने अपने बाहु बल से यहाँ पर एक पुल बनाया था जिसे भीम पुल कहा जाता है तो आप उस भीमपुल के भी दर्शन करें, आप सरुसती नदी के भी दर्शन करें और माना को भी आप अच्छे से दर्शन कर सकते हैं अगर आपके पाँ ज्यादा टाइम है, तो आप माना से 5 किलो मिटर का ट्रेक करके वसुधारा, वाटरफॉल, जिसे सबसे चबतकारी जर्णा भी कहा जाता है, आप उसके भी दर्शन कर सकते हैं दोस्तों मैंने भी हाली में अपनी बद्रिनात यात्रा करी थी, और इन सब जगाओं की मैंने डिटेल वीडियो बना रखी है, तो आप मेरे चैनल पर जाके उन्हें बारी बारी देख सकते हैं, और बहुत अच्छे से इन चीजों को आप समझ सकते हैं जाने से पहले, तो ये थी बद्रिनात में आप कहां का घूम सकते हैं, अब दोस्तों बात करते हैं कि इस पूरी बद्रिनात ट्रिप में आपका कितना खर्चाएगा, तो हम लेके चलते हैं हरिद्वार to हरिद्वार, तो हरिद्वार से लेके हरिद्वार आने तक पर परसंद 4 से लेके 5000 आनकी वीडियो बना रखी है, आप उसको भी देख सकते हैं, मैंने उसमें बताया हुआ है कि किस तरीके से प्लानिंग के साथ आप बजट में अपनी चारधाम यात्रा भी कर सकते हैं, दोस्तों अब चारधाम यात्रा से जुड़ी कुछ मैथपोन बाते हैं, या हमें चार तरह पर आ रहे हैं, तो अपने साथ आप गरम कपड़े कैरी करना बिलकुल ना भूले, क्योंकि उपर बहुत जादा मौसम कभी-कभी बिगड़ जाता है, और रात में तो आपको ठंड लगने ही वाली है, साथ में दोस्तों यहाँ पे लाइट की भी दिक्कत रहती है, तो आपको चोट भी लग सकती है, अगर आप गिरे तो, इसलिए आप अच्छी क्वाल्टी के सूज भी पहने, साथ में रेंकोट रखना बिलकुल ना भूले, क्योंकि दोस्तों बारिस यहाँ पे कभी भी हो सकती है, और इंपोर्टेंट बात, आप यहाँ पर ओल्लाइन पे अगर वीडियो पसंद आई होगी, आगर वीडियो पसंद आई है, तो इसको अपने दोस्तों को सबको शेर करें, जो जो बदिनात की यातरा करना चाहते हैं, और चैनल को भी जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल पर ट्रैवल बिलोग और इंफोर्मेशन क इस तरीके की वीडियो आती रहती है, आपने यहां तक वीडियो देखी, आपका बहुत बहुत थैंक्यू, बहुत बहुत आपार, धन्यवाद, जै बद्रिविशाल, नवस्कार